अपने पति को मरवाने के लिए पत्नी ने जिस कातिल को सुपारी दी, वह कातिल सुपारी लेकर भाग गया और फिर उसके बाद पत्नी ने खुद ही अपने पति को मारने की सुपारी ले डाली। और दोस्तों, उसके बाद पति की हत्या कर दी जाती है। लेकिन यह बहुत ही पेचीदा मामला बन चुका था और अभी चार दिन पहले यह खुला है, यानी कि इसका खुलासा हुआ है। इस केस को यहाँ पर राजेश गौतम मर्डर केस के नाम से भी जाना जाता है, जो कि उत्तर प्रदेश के कानपुर में यह घटना हुई थी। आखिर क्या हुआ था इस घटना के पीछे, पूरी सच्चाई जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और Tirchhi Baat चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, यह घटना उत्तर प्रदेश के कानपुर की है और बड़ा ही मार्मिक मामला है। यहाँ पर पति और पत्नी के बीच का जो विश्वास का रिश्ता होता है उसके ऊपर प्रश्न चिन्ह लग जाता है जब इस घटना के बारे में सुना जाता है। यहाँ पर क्या होता है, एक राजेश गौतम नाम का एक युवक रहा करता है जिसकी उम्र 40 साल है। उसके जो पिताजी हैं वह बहुत बड़े ज़मींदार थे, उनकी मौत हो जाती है और मौत होने के बाद ये टोटल तीन भाई होते हैं और तीनों ही भाइयों के नाम करोड़ों की ज़मीन की वसीयत इनके पिता कर जाते हैं। तकरीबन तीस तीस चालीस चालीस करोड़ इन तीनों भाइयों के हिस्से में प्रॉपर्टी आती है, तो पैसों की कोई दिक्कत नहीं थी। और उधर राजेश गौतम सरकारी टीचर भी लगा हुआ था और अब जब उसके पास बहुत सारे पैसे आ जाते हैं बंटवारे के हिस्से के, तो वह प्रॉपर्टी डीलिंग का काम भी करने लगता है। दिन में वह स्कूल जाता और स्कूल से आने के बाद वह प्रॉपर्टी डीलर का काम किया करता है। इस तरह से उसकी ज़िंदगी चल रही होती है। यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, 2012 में घर वाले उसकी शादी करवा देते हैं एक लड़की देख करके। उस लड़की का नाम होता है पिंकी और 2012 में उसकी शादी हुई थी और अब आते आते 2020 आ जाता है और अब इन दोनों को दो बच्चे भी हो जाते हैं और दोनों ही बेटे थे। दोस्तों, 2020 तक तो सब कुछ ठीक था जब कोरोना की लहर आई थी उससे पहले, लेकिन दोस्तों यहाँ पर कोरोना की लहर जब आई थी उसके बाद यहाँ पर मामला बिगड़ने लगता है। जो राजेश गौतम होता है वह सुबह सुबह उसका नियम था वह मॉर्निंग वॉक के लिए जाया करता है और अपने साथ अपने बच्चों को भी ले जाया करता है, जिससे कि शरीर फिट रहे और बच्चे भी मॉर्निंग वॉक करना सीखें। ज़्यादातर शहरों में लोग जाया करते हैं सुबह सुबह ड्यूटी से पहले मॉर्निंग वॉक के लिए निकला करते हैं। और राजेश का ये सिस्टम था कि वह हफ्ते के पूरे दिन वह मॉर्निंग वॉक के लिए जाया करता था। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि शनिवार को नहीं जाते हैं या फिर लेट जाते हैं कि कल तो छुट्टी है चले जाएंगे, लेकिन यहाँ पर जो राजेश गौतम होता है वह हर दिन मॉर्निंग वॉक के लिए जाया करता है। और अब क्या होता है दोस्तों, 2021 आ जाता है।
2021 में उसका एक बहुत अच्छा प्लॉट था, एक अच्छी जगह पर। वह सोचता है कि इस प्लॉट में क्यों ना एक कोठी बनवाई जाए अच्छी सी, पैसे की उसके पास कमी थी ही नहीं। तो वह उस प्लॉट में, खाली पड़े प्लॉट में कंस्ट्रक्शन का काम यानी कि निर्माण कार्य चलाने लगता है और निर्माण कार्य चलाने के लिए उसको मिस्त्रियों की ज़रूरत होती है। तो वह एक मिस्त्री जिसका नाम होता है शैलेंद्र, उसको अपनी कोठी बनाने के लिए दे देता है, यानी कि एक तरह से ठेके पर या फिर मिस्त्री सेलेक्ट कर लेता है उसको। तो शैलेंद्र जो मिस्त्री होता है उसकी भी उम्र तकरीबन राजेश गौतम के आसपास उम्र के बराबर ही थी, अड़तीस उनतालीस साल। और जो शैलेंद्र होता है मिस्त्री, राजमिस्त्री, वह अपने मजदूरों के साथ उसकी उस खाली पड़ी प्लॉट में काम करने लगता है कंस्ट्रक्शन का, और एक कोठी का निर्माण करने लगता है। अब तो यहाँ पर क्या होता है, जो राजमिस्त्री होता है रोज़ रोज़ उनके घर पर आने लगता है, कभी कुछ काम की पूछने के लिए, कभी कुछ पूछने के लिए। तो यह एक नॉर्मल बात थी। तो यहाँ पर जो राजेश गौतम होता है उसको इसमें कोई झोल नज़र नहीं आता है। तो अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, जो राजमिस्त्री शैलेंद्र होता है वह ज़्यादा ज़्यादा राजेश के घर पर आने लगता और राजेश तो ज़्यादातर बिजी रहता है, सुबह स्कूल जाता और उसके बाद स्कूल से आने के बाद वह अपनी प्रॉपर्टी डीलिंग का काम भी संभाला करता। तो घर पर शैलेंद्र राजमिस्त्री का आना जाना ज़्यादा लग जाता है। और जब एक लिमिट से ज़्यादा कोई इंसान घर के अंदर आने लगे और वहीं पर रुकने लगे एक एक घंटे, दो दो घंटे, तो यहाँ पर लोगों को थोड़ा सा शक होने लगता है। और अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, जो पिंकी होती है वह उस राजमिस्त्री से प्यार करने लगती है, क्योंकि वह वहाँ पर रुकता ही इसलिए था जिससे कि पिंकी उसकी तरफ नज़र बढ़ाए और उससे प्यार करे। पिंकी देखने में बहुत ही खूबसूरत थी और अमीर भी थी। अब यहाँ पर पिंकी को राजमिस्त्री जिसका नाम होता है शैलेंद्र, इससे प्यार हो जाता है। इन दोनों को जब प्यार हो जाता है तो ये घर के अंदर संबंध बनाना स्टार्ट कर देते हैं और अब घंटों घंटों तक राजमिस्त्री शैलेंद्र इनके घर में ठहर जाता है। अब पड़ोसियों को थोड़ा सा शक होता है, तो पड़ोसियों को जैसे ही थोड़ा सा पता चलता है तो पड़ोसी तुरंत राजेश गौतम को बताते हैं और राजेश गौतम के भाइयों को भी बताया जाता है। दोस्तों, राजेश गौतम के जो भाई होते हैं, बाकी के दो भाई, वह बड़े प्यार से रहते हैं क्योंकि उनके बीच में कोई ऐसा वैसा मामला था नहीं। पिता ने प्रॉपर्टी का जो बंटवारा है बड़े ही विवेकपूर्ण किया था। और दोस्तों, घरों के अंदर लड़ाइयाँ तब बनती हैं जब हमारा कोई बुजुर्ग या फिर हमारा कोई दादा परदादा या फिर हमारा कोई पिता जो हमारी प्रॉपर्टी को अच्छे से नहीं बांटता है या फिर उसको आधी अधूरे में छोड़ देता है, तो फिर परिवारों में खानदानी लड़ाइयाँ बना करती हैं। तो यहाँ पर जो राजेश गौतम का पिता था उसने बड़ी ही समझदारी और सूझबूझ से अपनी प्रॉपर्टी का बंटवारा अपने तीनों बेटों में बराबर बराबर कर दिया था। तो लड़ाई का कोई मायना उठता ही नहीं था और तीनों भाइयों के अंदर बहुत ही ज़्यादा प्रेम था। तो यहाँ पर तीनों भाइयों को पता लग जाता है कि यहाँ पर राजेश गौतम की जो पत्नी पिंकी है वह राजमिस्त्री शैलेंद्र के साथ नैन मटक्का कर रही है, संबंध बना रही है।
तो यहाँ पर राजेश जो होता है वह राजमिस्त्री को धमकाता है और उसका हिसाब करके उसको घर से निकाल देता है और जो काम होता है उस काम को छुड़वा देता है और कह देता है कि भाई अपना कहीं और काम देख लो, मैं कोई दूसरा मिस्त्री ढूंढ लूँगा। और उधर अपनी पत्नी को भी समझाता है, उससे लड़ाई नहीं करता है, उसको प्यार से समझाता है कि देख हमारे पास बहुत सारे पैसे हैं, किसी भी सुख की कमी नहीं है, जिस चीज़ की तू इच्छा करती है तुरंत आ जाती है, तो तू ऐसा वैसा कृत्य मत कर, समाज के अंदर बदनामी हो रही है और ये बदनामी का कलंक मैं कब तक झेलूंगा, जबकि मेरे पास ना कोई गरीबी है ना कंगाली है जिसका तू बहाना मारती, तो तू ऐसा क्यों कर रही है। तो पत्नी को समझा देता है और कह देता है कि तू आराम से घर में रह, मैं तुझसे अभी कुछ नहीं कहूँगा, पहली बार है तुम्हारा। तो अपन पत्नी को समझा करके फिर से अपने काम धंधे में लग जाता है। लेकिन दोस्तों पत्नी अकेली हो जाती है पिंकी, और जो राजमिस्त्री शैलेंद्र होता है उसका भी मन नहीं लगता है, क्योंकि यह दोनों दिन में कई कई बार संबंध बनाया करते और अब इनको दूर कर दिया गया है, तो दोनों का ही मन नहीं लगता है और दोनों ही एक दूसरे की याद में तड़पने लगते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, जो पिंकी होती है वह राजमिस्त्री से फ़ोन करती है और बातों ही बातों में इन दोनों के बीच में बातें ये होने लगती हैं कि पिंकी कहती है क्यों ना मेरे पति को रास्ते से हटा दो, तभी हमारा प्यार परवान चढ़ेगा। लेकिन पिंकी अपने पति की प्रॉपर्टी को भी हड़पना चाहती है। अगर इसी तरह से वह अपने पति को तलाक दे दे तो प्रॉपर्टी नहीं मिलेगी, इसलिए वह अपने पति को तलाक ना दे करके उसको रास्ते से हटा करके जब उसकी प्रॉपर्टी पिंकी के नाम हो जाए तो फिर उसको अपने प्रेमी जिसका नाम होता है शैलेंद्र, उसके साथ मौज मस्ती करनी है। यानी कि इतनी बड़ी साजिश, पैसों को छोड़ना नहीं चाहती और पति उसे अच्छा लग नहीं रहा है। अब यहाँ पर जो शैलेंद्र होता है वह भी इसकी हाँ में हाँ मिलाने लगता है और दोनों की जो राय होती है वह एक हो जाती है। अब दोनों प्लानिंग करते हैं कि अब राजेश गौतम को रास्ते से हटाना ही पड़ेगा और इस तरह से रास्ते से हटाएंगे कि किसी को हमारे ऊपर कानों कान शक भी नहीं होगा। अब ये दोनों प्लानिंग करते हैं कि क्यों ना हम राजेश गौतम को खाने में जहर दे दें। तो जो राजमिस्त्री होता है वह पिंकी से कहता है कि मैं तुम्हारे पास जहर भेज रहा हूँ और खाने में जहर मिलाकर खिला दो, उसकी मौत हो जाएगी, किसी को पता भी नहीं चलेगा। तो पिंकी खाने में जहर मिलाती है और अपने पति राजेश गौतम को वह खाना खिला देती है। लेकिन दोस्तों किस्मत की बात थी, राजेश गौतम जैसे पेट में दर्द होता है, जहर का असर होता है, उसको हॉस्पिटल में भर्ती करवाया जाता है, तो वहाँ पर डॉक्टर उसका ट्रीटमेंट करते हैं और उसको ठीक कर देते हैं। लेकिन यह चेकअप नहीं कर पाते हैं कि इसकी हालत ख़राब कैसे हुई, बस यही अंदाज़ा लगा लेते हैं कि फूड पॉइजनिंग से इसकी यह हालत हुई है। तो अब की बात टेस्ट नहीं किया जाता ब्लड टेस्ट वगैरह में, जो कि पता चलता कि खाने में जहर मिलाकर खिलाया गया है। तो अब वापस से ठीक होकर के राजेश गौतम अपने घर आ जाता है और जो पत्नी पिंकी होती है उसके अरमानों पर पानी फिर जाता है कि यह तो पासा उल्टा पड़ गया।
अब दोस्तों अभी भी पिंकी राजमिस्त्री के साथ संपर्कों में थी, उससे बात कर रही थी और कह रही थी कि इसको किस तरह से रास्ते से हटाया जाए। तो राजमिस्त्री कहता है कि अब की बार जहर नहीं देंगे, क्योंकि अगर हॉस्पिटल में चेक कर लिया, खून टेस्ट हो गया तो उससे हमारा सारा भांडा फूट जाएगा कि खाने में जहर दिया गया है। अब इसको दूसरे तरीके से मारेंगे और इसके नाम की सुपारी देंगे। दो सुपारी किलर मेरी नज़र में हैं, वो सुपारी लेंगे और इसको मारकर चले जाएंगे और किसी को हमारे ऊपर कोई शक भी नहीं होगा। तो दोस्तों यहाँ पर सुपारी किलरों से बात की जाती है, वो चार लाख रुपए मांगते हैं और यहाँ पर पिंकी देखिए दोस्तों बदकिस्मती, अपने ही पति को मरवाने के लिए उसी के कमाए हुए पैसों को जिनको वह अपने पास रखा करती थी, जिनके ऊपर मालकिन बना करती थी, उनमें से ही चार लाख रुपए निकालकर अपने पति राजेश गौतम को मरवाने के लिए उसके कातिलों को दे दिए जाते हैं, यानी कि सुपारी शूटरों को दे दिए जाते हैं। अब यहाँ पर चार लाख रुपए की अपने पति को मरवाने की सुपारी वह दे देती है, लेकिन दोस्तों तय समय पर जो सुपारी किलर होते हैं वह फरार हो जाते हैं पैसे लेकर, क्योंकि उनको पता था कि हम पैसे लेकर फरार होंगे तो पिंकी और उसका प्रेमी पीछे से पुलिस में रिपोर्ट भी दर्ज नहीं करवा पाएगा, क्योंकि पुलिस पूछेगी तुमने पैसे क्यों दिए थे, तो इनका भांडा फूट जाएगा, तो हमारा यह कुछ नहीं बिगाड़ सकते, वह पैसों को लेकर फरार हो जाते हैं। उसके बाद पिंकी और उसका प्रेमी राजमिस्त्री बड़े ही परेशान हो जाते हैं कि इस पति को रास्ते से कैसे हटाया जाए, तो वह दूसरे सुपारी किलरों से बात करते हैं और वह भी इसी तरह से इनको धोखा देकर फरार हो जाते हैं। अब यहाँ पर पिंकी और राजमिस्त्री दोनों बात कर रहे थे, तो अब ये दोनों डिसीजन लेते हैं कि अब इस सुपारी को हम ही पूरा करेंगे। पिंकी कहती है कि अब इसको, इस काम को अंजाम मैं ही दूंगी। तो दोस्तों यहाँ पर राजमिस्त्री कहता है किस तरह से दोगी, तो पिंकी और राजमिस्त्री प्लानिंग करते हैं कि एक इको कार ली जाएगी और यह घूमने के लिए सुबह सुबह मॉर्निंग वॉक के लिए पार्क की तरफ जाता है, वहाँ पर भीड़ भी नहीं होती है, घूमते हुए को गाड़ी से उड़ाएंगे और फिर दूसरी गाड़ी एक और लेकर चलेंगे जिसको तीसरा आदमी चला रहा होगा, उसमें बैठ करके वहाँ से निकल जाएंगे। इको को वहीं पर छोड़ जाएंगे और इको के नंबर चेंज कर देंगे, यानी कि नकली नंबर लगा देंगे। इसी तरह की प्लानिंग कर ली जाती है और अपने अपने पति को पिंकी खुद मारने के लिए तैयारियां कर रही होती है। यह एक इको खरीदते हैं, पुरानी इको, उसका नंबर चेंज करते हैं। नंबर चेंज करने के बाद अब यहाँ पर ये कहते हैं कि भाई अब किस तरह से उसको मारा जाए, तो वह सोचते हैं कि शनिवार को ज़्यादातर लोग सुबह संडे की छुट्टी होने के कारण ज़्यादा मॉर्निंग वॉक पर नहीं जाते हैं, तो शनिवार को मॉर्निंग वॉक करने की जगह खाली होती है, लेकिन मेरा पति हर बार को मॉर्निंग वॉक के लिए जाता है। तो चार नवंबर को शनिवार पड़ता था, शनिवार को उसको मारने की प्लानिंग तय कर दी जाती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर बात देखिए, पत्नी को पता था कि उसके बच्चे भी उसके पति के साथ मॉर्निंग वॉक के लिए जाते हैं, तो अपने बच्चों को बचाना चाहती है, पति को मारना चाहती है। तो जैसे ही चार नवंबर होता है, पति की मौत की सारी प्लानिंग वह पत्नी कर चुकी थी। सुबह सुबह जैसे ही पति राजेश उठता है तो अपने बच्चों को जगाने लगता है। तभी पत्नी कहती है कि इनको मत जगाओ, ये रात को बहुत बीमार थे, तो ऐसा अक्सर हो जाता था। तो राजेश कहता है कि ठीक है, इनको आराम करने दो।
राजेश मॉर्निंग वॉक के लिए चला जाता है और पीछे से दोनों प्रेमी और प्रेमिका इको कार में बैठते हैं और एक लड़का और नियुक्त करते हैं जिसको दूसरी गाड़ी दे दी जाती है। वह पीछे से दूसरी गाड़ी को लेकर आएगा जब राजेश को उड़ा दिया जाएगा। तो अब राजेश को देखा जाता है एक जगह पे खाली जगह थी जहाँ पर बहुत ही खुला एरिया था, वहाँ पर राजेश मॉर्निंग वॉक के लिए चल रहा था। तो पीछे से उसकी पत्नी पिंकी अपने प्रेमी राजमिस्त्री के साथ इको गाड़ी को तेज़ी से लाती है और उसमें टक्कर मार देती है। और बदकिस्मती देखिए दोस्तों, टक्कर मारने के बाद इको वहीं पर रुक जाती है और वह आगे नहीं चल पाती है। तो यह प्लानिंग के तहत पहले ही आए थे, तो वह तुरंत पीछे से दूसरी गाड़ी आती है, यह तीसरा लड़का अपने साथ शामिल करते हैं कुछ पैसा दे करके, और उस गाड़ी में बैठ करके फरार हो जाते हैं। आस पड़ोस के लोग इकट्ठा होते हैं तो सभी लोग यह समझते हैं यह एक्सीडेंट का मामला है। पुलिस में मामला जाता है, पुलिस आती है, वह भी यही समझती है कि यह नॉर्मल मामला है, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो राजेश के भाई होते हैं उनको अपनी भाभी पिंकी के ऊपर शक था कि हो ना हो पिंकी ने यह कबाड़ा करवाया है, वरना ऐसे ही कैसे मतलब किसी का कत्ल हो जाएगा, मौत हो जाएगी राजेश की। तो यहाँ पर पुलिस को बताया जाता है कि पिंकी के अवैध संबंध राजमिस्त्री से चले हुए थे और हमारे भाई ने पिंकी से लड़ाई भी की थी और राजमिस्त्री को बेइज्जत करके घर से निकाला भी था। तो यहाँ पर पुलिस दोबारा से इस केस पर गौर फरमाती है। सीसीटीवी कैमरे देखे जाते हैं तो इको का जो नंबर था वह तो डुप्लीकेट था। इको जब एकदम से ख़राब हो जाती है तो दूसरी गाड़ी आती है, उसमें वह दोनों बैठकर फरार होते हैं। उसके बाद जब भाइयों ने बता ही दिया था कि भाभी पिंकी पर हमें शक है, तो पुलिस पिंकी की कॉल डिटेल्स चेक करती है और सीडीआर लोकेशन चेक की जाती है। तो यहाँ पर पुलिस को पता चलता है कि सुबह चार बजे पिंकी ने अपने प्रेमी उस राजमिस्त्री जिसका नाम होता है यहाँ पर शैलेंद्र, उसके पास फ़ोन किया था। और अचंभे की बात यह देखिए कि पिंकी की लोकेशन और शैलेंद्र राजमिस्त्री की लोकेशन भी उस समय वहीं पर बोल रही थी फ़ोन की, जहां पर पिंकी के पति राजेश गौतम की हत्या हुई थी। यानी कि सीधा सीधा इशारा था, पिंकी और उसका प्रेमी ही उस गाड़ी में थे और उन्होंने ही राजेश गौतम की हत्या की थी। पिंकी और उसके प्रेमी को उठा लिया जाता है और सारी चीज़ें यहाँ पर मिल जाती हैं और उनसे पूछा जाता है तुमने ऐसा क्यों किया, तो पिंकी बताती है कि मैं अपने पति से ऊब गई थी और मैं अब अपने नए प्रेमी के साथ रहना चाहती थी, लेकिन मुझे मेरे पति की प्रॉपर्टी भी चाहिए थी, इसलिए मैं अलग तरीके से काम कर रही थी, तलाक ले नहीं सकती थी, पति को मार करके सारी प्रॉपर्टी मेरे नाम आती और उसके बाद मैं यहाँ से फरार हो जाती। तो दोस्तों ये सारा भेद खुल जाता है। अब पिंकी और राजमिस्त्री शैलेंद्र को जेल में डाल दिया जाता है और उस तीसरे आदमी को भी पकड़ लिया जाता है। अब उनकी जवानी तो जेल में यूं ही जाएगी, बुढ़ापे में हो सकता है सरकार उनको क्षमा कर दे, उनके ऊपर तरस आ जाए, छोड़ दे, फिर वह क्या करेंगे, जवानी उनकी यूं ही जेल में निकल जाएगी। और जो दो बच्चे थे उनके ऊपर से माँ और बाप का साया हट गया। इतनी सारी धन दौलत देते हुए भी, होते हुए भी उस परिवार के अंदर, फिर भी उस घर के अंदर ऐसी घटना हो गई। तो कहते हैं लोग भुखमरी में, कंगाली में ये काम होते हैं, ऐसा नहीं है दोस्तों। ये जिसकी बुद्धि उल्टी होती है, वो उल्टे उल्टे ही काम करता है, चाहे अमीरी हो या गरीबी हो। तो कभी भी जीवन के अंदर ऐसा नहीं करना चाहिए। अब जो यह पिंकी है, ना ही अपने पति के साथ रह पाई और ना ही प्रेमी के साथ रह पाई और अपने बच्चों से दूर हो गई और ना ही प्रॉपर्टी और धन माया इसको मिल पाई, सारी चीज़ों से दूर हो गई और अब एक नर्क के समान इसकी ज़िंदगी गुजरेगी। तो उल्टे कर्म का उल्टा ही नतीजा होता है, जैसी करनी वैसी भरनी हमेशा होती है। कभी भी जीवन के अंदर ऐसा ना करें, जो भगवान ने दिया है उसमें अपनी राजी से रहें और जैसा जीवन साथी ऊपर वाले ने लिखा है, जिसके साथ पानी ग्रहण हमने किया है, उसी के साथ जीवन भर रहें और ईमानदारी से रहें, चाहे दूसरा जीवन साथी रहे या ना रहे, लेकिन खुद ईमानदारी से रहें, जिस क्योंकि परमात्मा के पास भी जाकर जवाब देना होता है। दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो उनको शेयर ज़रूर कर दिया करें। अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें। जय हिंद, जय भारत।